करके आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे की प्रोसेस करते हैं। अब इसमें हम कांदे भूंजेंगे। ये मैंने डाले कांदे, पहले इसको अच्छा भूंज लेंगे, भांज लेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको भूंजते हैं हम ande भूंज के। तो दोस्तों हम देखते हैं हमारे कांदे भुंजाए कि नहीं। तो ये देखिए, ये हमारे कांदे, इसको हमने थोड़ा थोड़ा भूंज लिया है। अब ऊपर से हम तेल डालेंगे। तो देखिए मैं तेल डाल रहा हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, आपको कितने ande करने हैं आपको। तो हम मैंने मेरे हिसाब से हम पाँच ande बना रहे हैं, तो मेरे हिसाब से मैंने तेल डाल दिया है। आप देख सकते हो। अभी हम तेल में इसको फ्राई करेंगे कांदे को। जीरा वीरा कुछ डालना है तो कुछ और भी जो मसाले आपके पास हो गए सब डाल दीजिए। हमारे पास इतने मसाले नहीं, हमारे पास जीरा है तो हम जीरा डाल रहे हैं। आपको बताएंगे भाजी का स्वाद कैसा रहता है, कैसी बनती है भाजी। ये हमारे पास जीरा कम है तो हमने कम ही डाला है। आप हम इसको भूंजेंगे, देख सकते हो आप। इसको अच्छे से फ्राई होने दीजिएगा कांदे को, जीरों को तेल में। तब तक हम ande अच्छे हम भूसा कर लेंगे, अंडों का अच्छे बना लेंगे। ये देखिए हम ande बना रहे हैं कैसे, अंडों को छील के उसको बॉईल कर लीजिएगा ande को। सभी ande बॉईल करके ऐसे करना है, कट्टियाँ निकाल देना है, उसके ऊपर की लेयर निकाल देना है। तो दोस्तों अभी हम मसालों का मिक्स करेंगे। देखिए मैं मिर्च मसाले लाऊँ, ये मटन चिकन मसाला, आप कौन सा ही मसाला ले सकते हो। ये मिर्च मसाला मैंने लिया, ज़्यादा नहीं लूँगा मैं, इतना लिया मैंने। इसके ऊपर से और एक मसाला डाला, हालांकि ये ऊपर से डालेंगे अपन। ये धनिया पाउडर डाला, आप और कुछ ज़्यादा कोई कुछ भी इसमें डाल सकते हो, मतलब इसमें आप डाल सकते हो लहसुन। लहसुन हमारे पास नहीं है तो लहसुन डालना मत भूलिएगा। ये हमारा मसाला रेडी हो गया। अब हम इसको तेल में डाल देंगे, जो कांदे है उसमें देख सकते हो आप, ये हम इसमें डाल रहे हैं। इसको अच्छे से भूंजना है, ज़रा मिक्स करना है इसको अच्छे से। तब तक इधर हमारे ande बन रहे हैं।
तो दोस्तों देखिए हमारा जो मसाला है वो बनके रेडी हो गया है। अब ये हम ये जले ना, इसके लिए हम इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। ये आप देख सकते हो मैंने इसमें थोड़ा पानी डाल दिया, आधा ग्लास। अब हम इसमें अंडे डालेंगे। ये देखिए हमारा मसाला, थोड़ा सा पानी डाल दिया। अब इसमें हम अंडे डालेंगे। ये देखिए हमारे अंडे, तो हम इसमें अब अंडे डालते हैं, ठीक है। ये हम अंडे डालते हैं इसमें, ये हम अंडे इसमें डाल रहे हैं, आप देख सकते हो पूरे अंडे डाल देंगे। बारीक करून घेणार आहे, जाऊ दे नाही तर आपल्यालाच खाणे, ते राहू दे नाही तर खा ले। ये देख सकते हो हमने अंडे भी डाल दिए। ये आप देख सकते हो पूरे अंडे इसमें हम डाल दिए। अब रसा रस आप कितना चाहते हो, पानी कितना चाहते हो, पूरे अंडे खाते हो तो हम इसमें थोड़ा पानी करेंगे। ये हमने इसमें पानी डाला। पानी देखिए हमारे पास बहुत पानी, हमारे पास पानी की कमी नहीं, इसके लिए हम थोड़ा पानी करेंगे। तो देखिए मैंने इतना पानी डाला है, आप भी अपने हिसाब से पानी डाल सकते हो। हमारे पास अंडे भी ज़्यादा है और पानी भी ज़्यादा है, तो हमने अंडे और पानी मिक्स कर दिए। तो हमारे कुछ मसाले भी बाकी है, तो ये देखिए ये वाला मसाला बाकी है, चिकन, ये मसाला ऊपर से अच्छा रहता है, तो मैं अपने हिसाब से डाल रहा हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा स्वाद रहता है इसमें। और हमारी हल्दी भी बाकी है, तो हल्दी डालना मत भूलिएगा दोस्तों, सेहत के लिए बहुत अच्छी रहती है हल्दी। तो ये हम हल्दी मेरे हिसाब से मैं डाल रहा हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। ये मैंने मेरे हिसाब से हल्दी भी डाल दी। ये बन गई हमारी भाजी। अब हम डालेंगे नमक। नमक तो आप अपने हिसाब से डालना, मैं मेरे हिसाब से डालूँगा। ये मैं अपने हिसाब से नमक डाल रहा हूँ। अगर नमक कम ही डालना दोस्तों, कब अगर आपको अपना अंदाज़ नहीं पता है तो कम ही डालना, क्योंकि ऊपर से भी लिया जा सकता है बाद में। तो ये मैंने नमक भी डाल दिया।
अब इसको है ना थोड़ा थोड़ा गर्म होने देना है। मैं आपको दिखाऊंगा, लास्ट तक देखिए कि कैसी हो गई भाजी। तो देखिए दोस्तों हमारी भाजी अब पूरी तरह बनके तैयार हो गई दोस्तों। इसमें ऐसा उबाल आया, मतलब समझ लो भाजी पूरी बन गई। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और जिसको भाजी नहीं बनाते आती उस पर शेयर कीजिए, ठीक है। तो आगे आप क्या बनाना चाहते हैं, आपको क्या नहीं बनाते आता मुझे बताइए, मैं सिखाऊंगा आपको, ठीक है।